फ्रेंड्स, मैं हूँ सरस्वती और सरस्वती के Saras Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, बहुत अच्छे अच्छी सी रेसिपी लेके आप लोगों के लिए आई हूँ, जो है पपीता मिल्क केक का नाम हमने दिया है। आप कमेंट करके बताइएगा कि आप इसको क्या नाम देना चाहते हो। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छा रेसिपी लेके आई हूँ, जो मतलब बहुत ही मीठा का मीठा है, केक का नाम है। तो इसके लिए हमने ये एक किलो पपीता है, हमारा एक किलो पपीता पपीता हमने लिया था ना, तो ये बहुत ज़्यादा पका निकल गया था, तो कोई खा नहीं रहा था। तो मैंने सोचा अब इसे फेंकूँगी तो नहीं, क्योंकि पपीता ख़राब नहीं हुआ, सिर्फ गला ही था। तो इसे मैं इस तरह टुकड़ों में काट दी हूँ। ड्राई फ्रूट ली हूँ, इसमें काजू बादाम है, अखरोट है, और ये एक पैन रखूँगी, पैन में डालूँगी थोड़ा सा घी। तो इस तरह से मैं थोड़ा सा घी डालूँगी और काजू बादाम अखरोट एक साथ इसे थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। तो ये फ्राई करने से थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाता है, तो बहुत अच्छा रहता है। मतलब जो हम काजू बादाम फ्राई करते हैं ना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट भी आता है और मतलब सौंधापन आ जाता है, बिल्कुल अच्छा लगता है। तो ये हमारा हो गया है और दूसरी कढ़ाई ले रही हूँ, इसमें डालूँगी दो चम्मच घी। तो ये हम दो चम्मच घी इसमें डाल रहे हैं और इसके साथ डालूँगी पपीता। तो ये छोटा-छोटा हमने काट लिया था ना, ये अपने आप ही गल जाएंगे सारे, बहुत ज़्यादा पके तो ऑलरेडी हैं, लेकिन ये बहुत अच्छे से गल जाएंगे। मिक्सर में इसे नहीं पीसूँगी, मिक्सर में अगर पीसूँगी तो जो ये दानेदार बनेगा ना, वो चीज़ नहीं हो पाएगा जब हम इसका पेस्ट बना देंगे। तो इसलिए मैं छोटे टुकड़ों में ही काट के इस तरह से बना रही हूँ। तो देखिए सॉफ्ट होता जा रहा है समय समय पर, ये अपने धीरे धीरे करके ये सॉफ्ट हो जाएगा। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता, आसानी से बन जाते हैं। और ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। इसमें हम डाल देंगे ये तीन से चार चम्मच हमारी मलाई है। मलाई से बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसमें बिल्कुल घी आ जाता है। और आपके पास अगर मलाई नहीं है ना, तो इसमें मिल्क पाउडर डाल दीजिएगा, उससे मतलब सेम चीज़ें हैं दोनों। आपके पास अगर मलाई मलाई नहीं तो मिल्क पाउडर आप डाल सकते हो। और ये ड्राई फ्रूट हमने फ्राई किया था ना, इसे पीस लेंगे। तो ये देखिए हम पीस लिए हैं इस तरह से, जैसे सूजी रहता है ना, इसी फॉर्म में हम इसे तैयार करें हैं। तो ये देखिए इधर हमारा पपीता जल्दी जल्दी से पक रहा है, फटाफट इसे पकाइए। चीनी डाल रहे हैं, ये दो चम्मच चीनी हम डालेंगे, क्योंकि पपीता हमारा पहले से ही मीठा था, पका हुआ था ना, तो ये मीठा बहुत ज़्यादा था। और जो हम ड्राई फ्रूट भी पीसा था वो भी डाल दे रही हूँ साथ में।
तो ये हम इस तरह चलाते हुए डालेंगे और ये हम सूखा नारियल लिए हैं जिसे हमने कद्दूकस कर लिया है, थोड़ा सा आधा कटोरी ही है ये। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, नारियल से स्वाद आ जाता है। चार पांच कुटी हुई इलायची डाल रही हूँ और देखिए बिल्कुल ये जो हमने घी डाला था या मतलब मलाई डाला था तो बिल्कुल ये तेल छोड़ रहा है, तो समझ लीजिए कि आपका हो गया, बिल्कुल तैयार है। गैस करेंगे बंद, लेंगे ये एक बर्तन। तो ये हम टिफ़िन ले रहे हैं, आपके पास अगर जैसे केक टिन है और कुछ भी है, प्लेट है, तो इस तरह से आप लगा लीजिएगा। इसमें हम लगाएंगे बटर पेपर और इससे थोड़ा सा घी लगाएंगे। अगर बटर पेपर नहीं है तो आप किसी बर्तन में घी लगा के भी कर सकते हो, आराम से हो जाएगा। ऐसे सारा हम इसमें अपना जो बना रखा है हमने पपीता का, ये हम रख रख देंगे सारे को। तो इसे दबा दबा के रखेंगे, अच्छे से सेट कर देंगे ताकि जब हम कटिंग करें ना तो बहुत अच्छा दिखे। और ये देखिए बिल्कुल चिकना कर दिया है हमने। इस पर डालेंगे थोड़ा सा कुछ ड्राई फ्रूट, तो ये काजू है, बादाम, पिस्ता और थोड़ा सा नारियल। तो ये हम इसे सजा देंगे। इसे सजाने से बहुत सुंदर दिखता है फ्रेंड्स, ये ज़रूर करिएगा। और हमारा ये मिल्क केक की रेसिपी थोड़ा सा भी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को एक लाइक they दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कब बना रहे हो, अगर बना भी रहे हो तो कैसा बना था, ये मेरे लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए हमने सजा दिया है और रख देंगे इसे। एक घंटा ये बाहर रहेगा, दो घंटा फ्रिज में रहेगा, तो ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो देखिए तीन घंटा हमारा हो चुका है, ये बहुत बढ़िया से सेट हो चुका है। इसे हम पलट देंगे, इस तरह थोड़ा सा टैप करेंगे तो ये अपने आप आ जाएगा, ठीक, धीरे धीरे करके। और ये देखिए कितना अच्छे से ये सेट हो चुका है। बिल्कुल ये केक के फॉर्म में है, जैसे पपीता मिल्क केक हमने इसका ना इसको नाम दिया है। आप इसको क्या नाम देना चाहोगे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये हम आपको कट करके दिखा रहे हैं। तो देखिए मैं इसकी कटिंग कर दे रही हूँ, है ना अच्छा। अब इस तरह से आप हम इसे केक के शेप में काट रहे हैं। आप चाहो तो इसे बर्फ़ी बना सकते हो, बर्फ़ी की तरह काट सकते हो। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, मतलब <laughs> देख के ही मुंह में पानी आ जा रहा है, देखने में अच्छा है। तो मैं कहती हूँ सौ परसेंट खाने में।